नमस्कार दोस्तों, मैं जिस आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम आपको batane wale hain कि ज़मीन से बंधक शब्द आप कैसे हटवा सकते हैं या विलोपित करवा सकते हैं, उसका क्या तरीका है, कितना टाइम लगेगा। तो दोस्तों इस video में हम उसी की जानकारी देने वाले हैं, तो उसके लिए आप इस video को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने प्रॉपर्टी के थ्रू बैंक से लोन लिया था तो बैंक के द्वारा आपकी जो प्रॉपर्टी होती है यानी ज़मीन का जो डॉक्यूमेंट होता है, लीगल डॉक्यूमेंट यानी खसरे में बंधक शब्द दर्ज कर दिया जाता है। उसको हटवाने का जो तरीका पहले था दोस्तों, मैनुअल तरीका था, उसमें आपको बाकायदा एक जो बैंक से नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी एनओसी जारी करवानी पड़ती थी, जिसमें बैंक के द्वारा यह लिख कर दिया जाता था कि आपकी जो लोन का अमाउंट था आपके द्वारा पूरा दे दिया गया है। अब जो तहसीलदार होते हैं यानी आपके एरिया के जो तहसील ऑफिस होती है उनके द्वारा आपके जो खसरे में बंधक शब्द को विलोपित कर दिया जाए। लेकिन दोस्तों जो भू राजस्व संहिता जो है उसके तहत यानी दोस्तों भू राजस्व संहिता उन्नीस सौ अंठावन की धारा 109 की जो धाराएं हैं उनके तहत अब बंधक शब्द हटाने का जो कार्य है यानी बंधक शब्द का जो विलुप्त करने की मैक्सिमम डेट है तीन दिन है यानी बहत्तर घंटे हैं। उसके अंतर्गत आपके जो खसरे में बंधक हटाया जाएगा और दर्ज भी किया जाएगा। कहने का मतलब दोस्तों अगर आप नया बंधक दर्ज करवाते हैं तो उसमें तीन दिन में आपके खसरे में बैंक के द्वारा दर्ज कर दिया जाएगा और हटवाते भी हैं तो तीन वर्किंग डेज में आपका जो खसरा है बंधक विमुक्त हो जाएगा। तो तरीका क्या है, सबसे पहले दोस्तों बंधक हटाने का जो तरीका है, अगर आप बैंक का पूरा पैसा रिटर्न कर देते हैं तो बैंक के द्वारा एक एनओसी जारी कर दी जाएगी। एनओसी जारी करने के बाद बैंक के द्वारा अपनी जो लॉगिन आईडी है उसके तहत जो खसरे के पोर्टल्स होते हैं उसमें यह जो अपडेट होगा कि आपका जो अमाउंट है पैड हो चुका है, उसको प्रेषित कर देगा और वह जो प्रेषित आगे करेगा वो पटवारी के पास यानी जो आपके एरिया के पटवारी होंगे उनके पास उनकी जो लॉगिन आईडी होगी वहाँ पे चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों एक कार्य दिवस के अंतर्गत पटवारी के द्वारा उस प्रकरण को अगले स्टेप के लिए फॉरवर्ड करना होगा। फॉरवर्ड मतलब दोस्तों अपने सीनियर अधिकारी यानी तहसील कार्यालय में उसको भेजना होगा। वहाँ से उस प्रकरण को सिर्फ दो वर्किंग डेज के अंदर क्लियर करना होगा। उतने के अंतर्गत अगर क्लियर नहीं होता है तब दोस्तों यानी दोस्तों तीन कार्य दिवस के अंतर्गत आपका जो प्रकरण सॉल्व नहीं होता है, आपके खसरे से बंधक शब्द नहीं हटाया जाता है, तो आप इसकी कंप्लेन जो इनके सीनियर अधिकारी होते हैं यानी उपखंड अधिकारी जो आपके एरिए के होंगे, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, उनके पास कंप्लेन करेंगे यानी प्रथम अपील दर्ज करेंगे तो पंद्रह दिन के अंतर्गत एसडीएम के द्वारा इस प्रकरण को सॉल्व कर दिया जाएगा। कहने का मतलब दोस्तों है कि बहत्तर घंटे यानी तीन कार्य दिवस के अंतर्गत आपका जो प्रकरण है उसको सॉल्व करना कंपलसरी है। अगर इस प्रकरण को सॉल्व नहीं किया जाता है तो आप इनकी जो लीगल कंप्लेन होती है किसी कोर्ट में कर सकते हैं, जो कि भू राजस्व संहिता के अंतर्गत लोक सेवा कानून अधिनियम 2010 के तहत आप इसकी कंप्लेन करेंगे। इसमें आप जो भी कंप्लेन करेंगे उसका सॉल्यूशन आपके फेवर में ही मिलेगा, क्योंकि दोस्तों जो इनका टाइम लिमिट है तीन कार्य दिवस है और बहत्तर घंटे का ही है। क्योंकि बंधक शब्द हटाने के लिए जैसे ही बैंक के द्वारा अपने पोर्टल से प्रेषित किया जाएगा अगले जो पटवारी होते हैं उनके पास, उनके द्वारा एक कार्य दिवस का टाइम उनको मिलता है, वो आगे इस प्रकरण को प्रेषित करेंगे यानी भेजेंगे अपने जो सीनियर अधिकारी हैं यानी तहसीलदार की आईडी में, वहाँ से इसको विलुप्त करने का प्रोसेस किया जाएगा। क्योंकि मैक्सिमम लिमिट तीन दिन का है दोस्तों। अगर आपने उसका पेमेंट भर दिया है यानी बैंक का जो भी अमाउंट आपने लोन के थ्रू लिया था उसको आपने पेमेंट अगर कर दिया है तो तीन दिन के अंतर्गत आपका जो बंधक शब्द है उसको हटा दिया जाएगा।